अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to my channel Anjums Mashallah recipes. मेरा नाम है Anjum khadim. उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज की वीडियो में मैं आपको बहुत ही सिंपल और आसान तरीके से चिकन सूजी चीला किस तरह से बनाया जाता है बताऊंगी। तो फिर चलिए बिस्मिल्लाह करते हैं। सबसे पहले एक बाउल में हम दो कप सूजी लेंगे, मतलब रवा। उसके बाद मैं इसमें एक चम्मच नमक डाल दूँगी। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से ले सकते हैं। उसी के साथ आधा कप दही, वो भी ऐड कर लेंगे। अब अच्छे से इन सबको मिक्स कर लेंगे हम रवे में। अब मैं इसके अंदर एक कप पानी ऐड करूँगी और इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी। इसकी कंसिस्टेंसी हमें एकदम पतली चाहिए। मैं इसमें एक कप और ऐड करूँगी पानी, इसे भी अच्छे से मिक्स कर लूँगी। एकदम पतला घोल तैयार करना है हमें इसका। और आप देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी कितनी पतली है, कितना पतला घोल तैयार किया है मैंने। अब उसी के साथ मैं इसके अंदर one tablespoon baking soda add करूँगी। बेकिंग सोडा को भी अब अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मैंने एक मीडियम साइज़ की शिमला मिर्च ली है, हाफ़ कप प्याज की पत्ती ली है और छः से सात हरी मिर्ची ली है जिसे मैंने बारीक चॉप कर लिया है। इन सबको भी हम इसके अंदर मिक्स कर लेंगे। अब मैं एक कप चिकन ऐड करूँगी इसके अंदर। चिकन को मैंने बॉईल कर दिया था और उसके बाद श्रेड कर दिया था। इसे भी हम सूजी में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। उसी के साथ मैंने थोड़ा सा हरा धनिया काट कर अंदर ऐड कर लिया है। हरा धनिया को भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब मैं पंद्रह मिनट के लिए इसे सेट होने के लिए साइड में रख दूँगी। अब हम एक नॉन स्टिक पैन ले लेंगे या डोसे का तवा ले लेंगे जो नॉन स्टिक हो, और उस पर मैं ब्रश की मदद से तेल लगा लूँगी। तेल हमारा गर्म होने के बाद हम उसके ऊपर जो मिक्सचर तैयार किए थे सूजी और चिकन का वो डाल देंगे और उसे चम्मच से अच्छे से फैला लेंगे। गैस का आंच स्लो रखेंगे हम और स्लो आंच पर ही हम कुक करेंगे इसे चीले को। तकरीबन छः से सात मिनट हो चुके हैं इसे स्लो आंच पर कुक होते हुए। अब हम तेल डालेंगे ब्रश की मदद से किनारों पे इस तरह से, और आप देख सकते हैं इसके किनारे ब्राउन हो चुके हैं, मतलब ये अच्छे से कुक हो चुका है। अब हम इसकी साइड चेंज कर लेंगे। ये चीला हमारा बहुत अच्छे से कुक हो चुका है। अब हम ब्रश की मदद से थोड़ा सा तेल डालेंगे इस तरह से, ताकि दूसरी साइड से भी हमारा अच्छे से कुक हो जाए चीला। ब्रश से अच्छे से तेल लगा लेंगे हम।
अब उसी तरह इसे पाँच से छः मिनट के लिए स्लो आंच पर इसी तरह चम्मच से हिलाते हुए कुक करेंगे हम। पाँच मिनट हो चुका है इसे स्लो आंच पर कुक करते हुए। अब हम इसकी साइड चेंज करके चेक कर लेंगे और देख सकते हैं दूसरी साइड से भी अच्छे से कुक हो चुका है। अब मैं ब्रश से इस तरह से तेल लगा लूँगी इसके ऊपर और फिर से इसकी साइड चेंज करूँगी और एक से दो मिनट के लिए स्लो आंच पर हम इसी तरह इसे कुक करेंगे। तो ये चिकन सूजी चीला हमारा बनकर तैयार हो चुका है। अब मैं इसे एक सर्विंग प्लेट में निकाल लूँगी। तो फ्रेंड्स, अगर आप लोगों को मेरी ये चिकन सूजी चीले की रेसिपी अच्छी लगी है तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे चैनल को प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। तो इंतज़ार किस बात का, जाइए पकाइए और खाइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।